बहुत स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। छत्तीसगढ़ में लोकसभा चुनाव के लिए अंतिम रण के लिए प्रत्याशियों के अलावा सियासी दलों ने भी पूरी ताकत झोंक दी है। तीसरे और अंतिम चरण में सात सीटों पर सात मई को वोटिंग होनी है। आज तीन लोकसभा सीटों को हम आपके लिए डिकोड करेंगे, सियासत को, साथ ही प्रत्याशियों के बारे में जानेंगे कि सीट पर कौन भारी है, इसका एक अंदाजा लेने की कोशिश करेंगे। मेहमान भी हमारे साथ जुड़ेंगे, उनसे हर सीट को लेकर चर्चा भी करेंगे और बहुत बेहतरीन तरीके से ग्राफिकली हम आपको वो हिस्ट्री समझाएंगे जो आपका भविष्य तय करेगी। और सबसे पहले बात करेंगे raipur lok sabha seat की। यहां bjp ने दिग्गज नेता और जो अभी मंत्री भी हैं brijmohan agrawal, उन्हें मैदान में उतारा है। brijmohan agrawal रायपुर दक्षिण से लगातार आठ बार जीत चुके हैं। अगर आप रायपुर में कहीं घूमें, इलेक्ट्रिक रिक्शा आपको दिखे, ई रिक्शा आपको दिखे, उसके पीछे जो गोल सा पहिया लगा होता है उस पर लिखा होता है भैया मैं भैया मोहन भैया, मोहन भैया के नाम से उन्हें जाना जाता है। इस बार लोकसभा के लिए प्रत्याशी हैं। उनके मुकाबले कांग्रेस ने युवा और तेज तर्रार माने जाने वाले विकास उपाध्याय को उतारा है। विकास उपाध्याय कौन? टीम राहुल का अगर जिक्र होगा तो विकास उपाध्याय का नाम आएगा। हालांकि विकास उपाध्याय अपना दो हज़ार तेईस का विधानसभा चुनाव हार गए, लेकिन पार्टी ने फिर भी भरोसा जताया। Raipur lok sabha seat BJP के दबदबे वाली मानी जाती है। किसने यह दबदबा बनाया? रमेश बैस। रमेश बैस सात बार इस सीट से सांसद रह चुके हैं, फिलहाल वो राज्यपाल हैं। अब जरा ग्राफिक्स के जरिए हम आपको पूरा गणित आ, समझा देते हैं, रायपुर का किस तरीके का इतिहास रहा है उसे बहुत बेहतरीन तरीके से जान लीजिए। सबसे पहले brijmohan agrawal, मोहन भैया, उनके सामने विकास उपाध्याय, तेज तर्रार नेता, ये मंत्री भी हैं और इस बार लोकसभा पर में इनका भरोसा भी जताया गया है। वोट परसेंटेज जरा देख लीजिए, दो हज़ार नौ में सैंतालीस परसेंट वोटिंग, दो हज़ार चौदह में पैंसठ परसेंट वोटिंग, दो हज़ार उन्नीस में छियासठ परसेंट वोटिंग यहां पर हुई है। एक और खास बात छत्तीसगढ़ के बारे में, लोगों ने भले ही यहां कांग्रेस को मौका दे दिया हो दो हज़ार अठारह में, लेकिन उनका भरोसा केंद्र में bjp के प्रति कम नहीं हुआ है। ये raipur lok sabha का वोट परसेंटेज जान लीजिए, दो हज़ार नौ में क्या था, दो हज़ार चौदह में क्या था, दो हज़ार उन्नीस में क्या था। Raipur lok sabha जीत का मार्जिन दो हज़ार नौ में सत्तावन हजार से ज्यादा की लीड, दो हज़ार चौदह में एक लाख इकहत्तर हजार से ज्यादा की लीड, दो हज़ार उन्नीस में तीन लाख अड़तालीस हजार से ज्यादा की जो जीत रही है वो यहां पर रही है। वोट शेयर भी हम आपको बताएंगे किसका कितना रहा है, ये जान लीजिए। वोटिंग परसेंटेज की अगर बात कर ली जाए, दो हज़ार नौ में सैंतालीस परसेंट वोट, जीत का मार्जिन सत्तावन हजार से ज्यादा। दो हज़ार चौदह में पैंसठ परसेंट से ज्यादा वोटिंग, एक लाख इकहत्तर हजार से ज्यादा की जीत। दो हज़ार उन्नीस में छियासठ परसेंट से ज्यादा वोट हुआ और तीन लाख अड़तालीस हजार दो सौ अड़तीस।
ये एक बड़ा परसेंटेज रहा है। ये आपने देखा वोट परसेंटेज और मार्जिन। अब BJP Congress की स्थितियां वोट शेयर के लिहाज से क्या रही वो जरा फटाफट जान लीजिए। 2014 में BJP के पास बावन परसेंट से ज्यादा, कांग्रेस के पास 38 परसेंट से ज्यादा, अंतर रहा 13 परसेंट से ज्यादा। 2019 को जान लीजिए, BJP के पास 60 परसेंट से ज्यादा, कांग्रेस के पास 35 परसेंट से ज्यादा, अंतर रहा 24 परसेंट। 2019 यानी 2018 के चुनाव हुए। 2018 के चुनाव के बाद जो स्थितियां बनी वो इस तरह की थी। दो सीट कांग्रेस के खाते में यहां पर गई थी, एक कोरबा गई थी और एक गई थी बस्तर सीट, जिस पर पहले फेज में चुनाव हुआ था। बस्तर वो है और कोरबा जहां अब चुनाव होना है। बहुत खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सियासत के जानकार हैं, बारीक तरीके से उनकी नजर सियासत पर होती है। के के शर्मा साहब हैं हमारे साथ, इसके अलावा प्रकाश पुंज हैं हमारे साथ। राजनीति की बारीक लकीरों को इनके जरिए हम सुलझाएंगे। एक एक सीट हम आपको, बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले आप दोनों का। एक एक सीट हम बताएंगे और फिर हमारे मेहमानों से उनकी डिकोडिंग समझेंगे। के के शर्मा सर, पहले मैं आपके पास आना चाह रहा हूं। रायपुर का हमने पूरा इतिहास बताया, वोटिंग परसेंटेज बताए हैं, शेयर बताए हैं, इन सब के बीच रायपुर को लेकर आपका प्रेडिक्शन। जी
देखिए, रायपुर स्पष्ट एक लाइन में बात कहें तो भाजपा का एक मजबूत गढ़ कहा जा सकता है। जैसे आपने कहा कि रमेश बैस सात बार जीते हैं, उन्नीस सौ नवासी में, याद कीजिए उन्नीस सौ नवासी में केयूर भूषण से पराजित हुए थे कहा जा सकता है रमेश बैस। उसके बाद वहां पे विद्याचरण शुक्ल, फिर विद्याचरण शुक्ल से, अरे सॉरी उन्नीस सौ नवासी में केयूर भूषण को हराए, फिर छियानवे में जो है विद्याचरण शुक्ल से हार गए, उसके बाद श्यामाचरण शुक्ल को उन्होंने पराजित किया लगातार। उसके बाद फिर वो रमेश बैस इस सीट पर 2019 तक रहे कहा जा सकता है। 2019 में जिस तरह से मोदी लहर के चलते हुए सभी प्रत्याशियों को, जो सभी सिटिंग एमपी थे उनको भी बदला गया, जिसके चलते हुए रमेश बैस की भी टिकट कट गई। अब वो लग, उसके बाद जो भाजपा का एक नीति कहा जा सकता है कि तीन राज्यों से वे राज्यसभा सांसद रह चुके हैं, अभी वर्तमान में महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं।
हाँ। जी।
अब इसमें से आप देखेंगे दो गणित में नौ में से आठ एमएलए जो हैं वो अभी BJP के हैं।
ठीक।
एक भाटापारा सीट बस जो है वो शिवरतन शर्मा जो एक मजबूत भाजपा के विधायक रहे थे उनको पराजय झेलना पड़ा, हो सकता है उनकी खुद की कमियां हो कहा जा सकता है।
ठीक।
अब इस क्षेत्र में यहाँ कहेंगे तो जातिवाद की गणित का प्रयास हुआ लेकिन चला नहीं, चाहे घनेन्द्र साहू को टिकट देने की बात हो, चाहे उनके भाई जुगल किशोर साहू को टिकट देने की बात हो, या यहाँ भूपेश बघेल स्वयं 2009 में पराजित हुए हैं रमेश बैस से, ये भी कहा जा सकता है raipur lok sabha seat से भूपेश बघेल पराजित हो चुके हैं।
ठीक। ठीक।
अब वे राजनांदगांव से दोबारा चुनाव लड़ रहे हैं, लोकसभा का कहा जाए।
जी।
अब इस स्थिति में देखेंगे तो मोहन उइया के जिसकी आप बात कर रहे हैं कि विधानसभा में सर्वाधिक मतों से छत्तीसगढ़ में अड़सठ हजार मतों से जीत दर्ज की है।
हाँ।
एक दूसरी बात यह है, विकास उपाध्याय जो है वो रायपुर पश्चिम से लगभग बयालीस हजार मतों से राजेश मूणत से पराजित हुए। ये अंतर देखिए यहाँ पे कितना है। और कुल मिला तो आपने तीन लाख अड़तालीस हजार की तो बात कही है, लेकिन विधानसभा चुनाव में ये अंतर जो है दो लाख बैसठ हजार में आ जाता है कहा जाए तो। ये अभी बात ये चल रही है कि भाजपा के कार्यकर्ता या स्वयं brijmohan agrawal ये दावा कर रहे हैं कि इस बार वे सर्वाधिक मतों से Chattisgarh ही नहीं देश में भी यदि सर्वाधिक मतों की लीड से जीतने की बात हो रही है, आठ लाख मतों का दावा हो रहा है।
जी।
जिस तरह से यहाँ पे आम सभा फार्म नामांकन दाखिल के दौरान भी ये बात कही, मुख्यमंत्री ने कहा कि इनको आठ लाख मतों से जिताना है।
जी। <laughs>
ये तात्पर्य है कि गुजरात में सर्वाधिक मतों से जो जीत का रिकॉर्ड रहा है उसको भी क्या ये तोड़ेंगे, ये बात है।
हाँ, मेरा ख्याल है वो सीआर, हाँ, सीआर पाटिल के पास है, वो तकरीबन छह लाख का एक डिफरेंस रहा है।
और साढ़े तीन लाख रुपए सात लाख के लगभग चले जाता है उनका।
जी जी, हम हमें तीन सीटों पर बात करनी है, इसलिए हम, मैं चाहूंगा कि थोड़ा अगर शॉर्ट में आप लोग डिटेल दें तो बहुत अच्छा हो जाएगा। प्रकाश पुंज पांडे साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। प्रकाश सर, रायपुर को लेकर आपका प्रेडिक्शन?
देखिए, रायपुर में आ, कल ही मैंने एक आर्टिकल लिखा था कि क्या रायपुर का जो चुनाव हो रहा है वो जीत के लिए हो रहा है या लीड के लिए हो रहा है।
<laughs>
जिस प्रकार से भाजपा का बॉडी लैंग्वेज है, <laughs> जिस प्रकार से भाजपा का बॉडी लैंग्वेज है, खासकर जो जैसा आपने बहुत अच्छा बताया मोहन भैया, brijmohan agrawal जी का जो कद है वो राजनीति में इतना पैंतीस साल से लगातार वो राजनीति में पद पे हैं, विधायक हैं, कई बार मंत्री रह चुके हैं, बड़े-बड़े मंत्रालय उनके पास रहे हैं और अदर देन राजनीति उनका एक अपना एक जनाधार है जो कि लोगों में वो सर्वमान्य नेता है। उसी के साथ साथ उनका जो राजनीतिक आ, आ, क्या कहेंगे मैनेजमेंट, पॉलिटिकल मैनेजमेंट, उसके वो माहिर खिलाड़ी माने जाते हैं।
जी।
पिछले लोकसभा चुनाव में भी सुनील सोनी जी जो जीते थे, उनके पीछे, उनकी जीत के पीछे लोग कहते हैं कि उन जो श्रेय है वो brijmohan agrawal को ही जाता है।
जी।
brijmohan agrawal एक ऐसे नेता हैं जो कि किसी भी एंगल से वो नीचे से लेके ऊपर तक, आज भी उनके आप बंगले में जाएंगे तो डेली कम से कम उनके यहाँ सौ से डेढ़ सौ कुछ लोग आते हैं जिनको वो डेली मीन्स दान देते हैं।
बिल्कुल। जी जी।
तो brijmohan agrawal के अपने अलग फायदे हैं और वो फायदा सीधा सीधा भाजपा को मिलता दिख रहा है।
ठीक। ठीक। जी।
दूसरा, विकास उपाध्याय जो नॉमिनेशन में गए थे उनके साथ कोई बड़ा नेता नहीं दिखा। मीन्स मैं बॉडी लैंग्वेज की बात कर रहा हूं, बॉडी लैंग्वेज थोड़ा सा मुझे डल दिख रहा है, इसीलिए मैंने जो आर्टिकल में जिक्र किया कि ये क्या ये जीत की लड़ाई है या लीड की लड़ाई है।
हाँ। बहुत ठीक।
जैसे कि अभी शर्मा जी बता रहे थे कि ऐतिहासिक मार्जिन से जीतेंगे, हो सकता है देश में रिकॉर्ड नया बन जाए।
हाँ। जी। जी जी, बहुत मार्के की बात है, जीत की लड़ाई के लीड की लड़ाई, इसे याद रख लीजिए। चार तारीख को फिर अपन मिलेंगे। अब जरा फटाफट मैं आपको कोरबा सीट के बारे में बताऊंगा और फिर हमारे दोनों खास मेहमानों के पास चलेंगे। कोरबा हाई प्रोफाइल सीट क्यों है? क्योंकि congress के कब्जे में थी। नेता प्रतिपक्ष चरणदास महंत की पत्नी ज्योत्सना महंत, वो कहती है मैं बहू हूं।
दीजिए। सरोज पांडे दिग्गज नेता हैं, तमाम जिम्मेदारियां रही, तेज तर्रार नेता हैं, महापौर से करियर मतलब एक बड़ी लीड जो थी वो बतौर महापौर उनकी रही है। इनके नाम एक अनोखा रिकॉर्ड भी है कि एक ही बार में सांसद, महापौर और विधायक रहने का एक अजीब सा रिकॉर्ड भी सरोज पांडे के नाम पर है। ज्योत्सना चरणदास महंत कह रहे हैं मैं तो बहू हूं, बहू का मार्जिन मांग रही हैं वो, ये स्थितियां आ गई हैं। 2019 में ज्योत्सना महंत ने सीट पर जीत दर्ज की थी। अब जरा वोट परसेंटेज की बात कर ली जाए, 2009 अट्ठावन परसेंट, दो हजार चौदह तिहत्तर परसेंट, दो हजार उन्नीस पचहत्तर परसेंट, ये वोट परसेंटेज रहा है। स्थितियां क्या रही? 2009 में 20,000 की जीत, जीत का मार्जिन, 2014 में 4,000, आमतौर पे लोकसभा में 4,000, ये बहुत छोटे मार्जिन माने जाते हैं। 2019 में 26,349 मतों से कांग्रेस की यहां पर लीड हुई है। यह जीत का मार्जिन हमने आपको बताया, वोट परसेंटेज और जीत का मार्जिन एक एक नजर में। 2009 42 परसेंट जीत का मार्जिन 20,000 से ज्यादा, 2014 40 परसेंट जीत का मार्जिन 4,000 से ज्यादा, 2019 वोटिंग परसेंटेज 46, जीत का मार्जिन 26,000 से ज्यादा। ये स्थितियां हैं, दोनों दिग्गज हैं, जोरदार टक्कर यहां पर मानी जा रही है। अब एक नजर में देख लीजिए, 2014 में bjp के खाते 40 परसेंट, कांग्रेस के खाते भी 40 परसेंट, फर्क कहां है? 0.70, 0.31, अंतर 0.69। 2019 में 43 परसेंट भाजपा के पास, 46 परसेंट कांग्रेस के पास, अंतर 2.31। टाइट फाइट इसी वजह से, वोटिंग परसेंटेज का खेल। ये जो स्थितियां हैं और लगातार जो खास मेहमान है वो हमारे साथ बने हुए, शर्मा सर बने हुए, पांडे सर बने हुए। और एक बार अब कोरबा सीट को लेकर उनके पास मैं आपको लिए चलता हूं। पांडे सर, शुरुआत आपसे, कोरबा सीट।
देखिए ललित जी, कोरबा सीट एक हाई प्रोफाइल सीट जैसा आपने कहा इसलिए मानी जा रही है क्योंकि वहां पे डॉक्टर चरणदास महंत की जो धर्मपत्नी है ज्योत्सना महंत जी, वो है जो कि एक शालीन लीडर है। मीन्स वो उनकी शैली जो है वो आक्रामक नहीं है, वो एक बहुत ही डिसेंसी से काम करती हैं।
हाँ।
दूसरी तरफ सरोज पांडे हैं जो एग्रेसिव लीडर के तौर पे जानी जाती है।
हाँ।
सरोज पांडे को bjp ने, जो कि वो दुर्ग की हैं, और उनको कोरबा से लड़ाने के पीछे रणनीति उनकी बहुत डिफरेंट है। उनकी रणनीति यह है कि कोरबा के जो इर्द गिर्द, कोरबा में एक प्रभाव है जिसे कहा जाता है चरणदास महंत फैक्टर। वो पहले राजा महाराजाओं के पास वो सीटें थी, उसके बाद जब चरणदास महंत की राजनीति शुरू हुई, उसके पहले अगर जाते हैं तो बिसाहूदास महंत जी, उनके पिताजी, वो छह बार के लगातार विधायक रहे, जो अजय विधायक रहे हैं Madhya Pradesh के टाइम में।
हाँ। ठीक, हाँ।
तो डॉक्टर चरणदास महंत की जो रणनीति है वो, जैसे मैंने brijmohan agrawal जी के बारे में बताया, डॉक्टर चरणदास महंत भी रणनीति के एक प्रकांड पंडित माने जाते हैं। उनकी एक अलग प्रकार की राजनीति होती है जो कि बोलते हैं ना, बैक स्टेज बैक स्टेज राजनीति करते हैं वो, उनकी जो बिसातें होती हैं उसमें विरोधी कई बार फंसते हुए नजर आते हैं।
हाँ।
पिछले 2019 में भी मोदी वेव के बावजूद और 90 में से अड़सठ सीट विधानसभा में कांग्रेस के जीतने के बावजूद कांग्रेस जो दो सीट ही जीत पाई, वो दोनों सीटें दिल्ली से डिसाइड हुई थी।
हाँ।
आप ये बात को नोट करिएगा, वो दोनों सीटें दिल्ली से डिसाइड हुई थी, बाकी की नौ सीटों को राज्य इकाई ने डिसाइड किया था और नौ के नौ हारे, और जो दिल्ली से जो सीटें डिसाइड हुई थी वो जीते।
ठीक। ठीक।
कोरबा के सीट के जीत के पीछे एकमात्र व्यक्ति का नाम मैं बोलूंगा डॉक्टर चरणदास महंत।
जी जी। जी जी। वैसे तो उनका जब भी जिक्र आता है मुझे वो घटना भी याद आ जाती है कि अनुमान पर बड़ी गहरी खुदाई उन्होंने मंत्री रहते हुए करवा दी थी। शर्मा सर, कोरबा सीट, आपका एक्सपर्ट कमेंट।
कोरबा सीट में दीदी और भाभी का एक जबरदस्त संघर्ष वहां देखने को मिलेगा।
हाँ।
और ये जो तीन चुनाव हुए 2009 में परिसीमन के बाद ये सीट बना है और यहाँ पे हर बार बदलते रहे कहा जा सकता है। चरणदास महंत 2009 में जीते, कितने से जीते वो आपने बता दिया है। 2014 में बंसी लाल महंत तो बहुत कम मतों से जीते भाजपा के, उसके बाद फिर ज्योत्सना महंत 2019 में जीत गई। तो इस बार चौथा चरण है, क्या होता है ये देखना है। और विधानसभा चुनाव परिणाम पर भी यदि देखें तो यहाँ आठ सीटों में से छह सीट पर भाजपा की काबिज है और एक गोंडवाना गणतंत्र पार्टी पाली तानाखार से तुलेश्वर जीते हैं, जहां से एक आंकड़ा यदि देखें यहाँ कांग्रेस के एक विधायक है कहा जा सकता है।
ठीक
और यहाँ पे पाली तानाखार का उल्लेख इसलिए कर रहा हूं कि लोकसभा चुनाव में जबकि मात्र छत्तीस हजार मतों से वे जीत दर्ज की, छब्बीस हजार दो सौ नवासी, लेकिन इस सीट पर पाली तानाखार पर लगभग अड़सठ हजार मतों की लीड उनको मिली थी। लेकिन इस बार गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के विधायक है तुलेश्वर, तो देखना है कि वहां क्या स्थिति निर्मित होती है।
ठीक।
और वहां पे आदिवासियों की एक बहुलता देखी जाती है, पैंतालीस प्रतिशत लगभग वहां पे आदिवासी है और लगभग दस प्रतिशत अनुसूचित जाति के लोग हैं।
हाँ। ठीक।
और यहाँ पे जंगल का भी मामला आता है और तमाम प्रकार के मरवाही क्षेत्र भी इसी में शामिल है कहा जा सकता है। अजीत जोगी का क्षेत्र जानते हैं तो मरवाही के नाम से, अजीत जोगी के नाम से ही जाना जाता है।
जी।
तो कहने का तात्पर्य है इस क्षेत्र में जो विकास का जो अनुपस्थिति, आज जो बात कही सरोज पांडे ने अपने भाषण में, आज अमित शाह की सभा में कहा कि मात्र सत्रह बार वही है, ये गिनती करके कि ये लापता सांसद के रूप में भाजपा वहां उनको प्रचलित करती रही, ये एक बड़ा विषय है।
जी।
और विकास को लेकर क्या हुआ, क्या कारण है कि चरणदास महंत जैसे दिग्गज नेता के रहते हुए कांग्रेस उस लोकसभा क्षेत्र में मात्र एक सीट जीत पाई, ये है।
ठीक।
और दूसरा जो बार बार तो वहां की जनता परिवर्तन करती है उसका क्या असर होगा, ये विकास वहां एक महत्वपूर्ण मुद्दा है।
जी जी।
जी।
वाकई ये महत्वपूर्ण मुद्दा है और हमें नहीं भूलना चाहिए कि ये भी कहा गया बीच उसमें कहा गया सर फोड़ने वाला बयान, और BJP इस तरह की बॉल को बहुत बेहतरीन तरीके से खेलती है। अब बात करेंगे दमदार दुर्ग की। दुर्ग न अपने आप में ही दमदार है, सत्ता किसी की रहे, दुर्ग का दबदबा वहां शुरुआत से नजर आता है। आ, यहां से तीन प्रत्याशी भेजना पड़ा है। इस इलाके के तीन प्रत्याशी लोकसभा में अलग अलग इलाकों से लड़ रहे हैं। मुकाबला जान लीजिए, विजय बघेल भतीजे, राजेंद्र साहू मौका मिला है कांग्रेस की तरफ से, विजय बघेल एक दुर्ग की तरह है, उनके लिए दुर्ग भी।
वोटिंग परसेंटेज 2009 55 परसेंट से ज्यादा, तकरीबन छप्पन बोलते हैं अपन इसको आमतौर पे। 2014 सड़सठ परसेंट से ज्यादा, 2019 इकहत्तर परसेंट से ज्यादा वोटिंग यहां पर हुई है। दुर्ग लोकसभा की हम बात कर रहे हैं लगातार। जीत के मार्जिन की बात कर ली जाए 2009 में नौ हजार नौ सौ चौवन। मैं फिर कह रहा हूं, लोकसभा में एरिया बड़ा होता है, 9000 का मार्जिन बहुत ज्यादा मायने नहीं रखता, लेकिन अगर आप इसे कांग्रेस के नजरिए से, bjp के नजरिए से देखें तो 2014 16,000 का मार्जिन, 2019 तीन लाख इक्यानवे हजार नौ सौ अठहत्तर का ये जीत का मार्जिन रहा है। ये दुर्ग लोकसभा की स्थितियां। वोट परसेंटेज और जीत का मार्जिन एक स्क्रीन पर। 2009 31 परसेंट से ज्यादा वोटिंग, जीत का मार्जिन नौ हजार नौ सौ चौवन bjp के खाते में। 2014 45 परसेंट से ज्यादा खात, जो सीट है वो कांग्रेस के खाते में 16,000 जीत का मार्जिन। 2019 61 परसेंट, तीन लाख इक्यानवे हजार से ज्यादा की लीड से bjp यहां से जीती है। अब वोट परसेंटेज एक बार देख लीजिए। 2014 में bjp के पास 44 परसेंट से ज्यादा, कांग्रेस के पास 45 परसेंट से ज्यादा। 2019 में देख लीजिए इकसठ परसेंट bjp के पास, 32 परसेंट कांग्रेस के पास, अंतर 28 परसेंट और यहां दशमलव तीन चार परसेंट। परसेंटेज के बड़े मायने होते हैं, मैं बार बार आपको बता रहा हूं। राजेंद्र साहू मैदान में है, दुर्ग में कुर्मी यादव साहू समाज के वोट हैं, लेकिन जो विजय बघेल हैं उनका जो किरदार है यहां पर वो बड़ी निर्णायक भूमिका है। कभी यहां कांग्रेस का दबदबा रहा करता था। पांडे सर लगातार बने हुए, शर्मा सर लगातार बने हुए। एक बार फिर डिस्कशन की तरफ चलते हैं और दुर्ग को लेकर फटाफट उनके कमेंट ले लिए जाएं। पांडे सर, शुरुआत आपसे, दुर्ग को लेकर आपका कमेंट बहुत शॉर्ट में प्लीज।
ललित जी, विजय बघेल एक फायर ब्रांड नेता हैं, वो निडर नेता हैं। जब मैं उनसे दो साल पहले चर्चा किया था तभी भी वो भूपेश बघेल को कोसने में रत्ती भर गुरेज नहीं करते हैं और उनको एडवांटेज इसलिए मिलेगा क्योंकि पिछले बार अड़सठ सीट विधानसभा में जीतने के बावजूद सबसे ज़्यादा छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा मार्जिन से जीतने वाले वो नेता थे विजय बघेल दुर्ग सीट से। और दुर्ग सीट की ही एकमात्र सीट थी पिछले बार ताम्रध्वज साहू की, जो कि कांग्रेस के पास थी इसके पहले के इलेक्शन में, लोकसभा की बात कर रहा हूं।
ठीक।
और उसके बाद विधानसभा में जब भूपेश बघेल के खिलाफ लड़ने वाले वो नेता हैं जिन्होंने उनको बहुत टफ फाइट दी, तो ये दो एडवांटेज है। और इस समय तो उनके सामने बहुत ही नगण्य कैंडिडेट है।
जी।
मैं आज ही दुर्ग से आ रहा हूं, सुबह मैं दुर्ग में ही था दिन भर और वहां पे विश्लेषण में देख रहा था।
जी। ठीक।
वहां की जो जो जमीनी स्तर की बात है, एक तरफा लड़ाई है। और मुझे लगता है कि जो मार्जिन है जो आपने तीन लाख इक्यानवे हजार का दिखाया, ये मुझे लगता है पांच लाख क्रॉस कर सकता है इस बार दुर्ग में।
पांच लाख क्रॉस कर सकता है। के के शर्मा सर, बहुत शॉर्ट कमेंट प्लीज दुर्ग पर।
दुर्ग में जातिवाद की राजनीति है और ये देखना है कि वहां पे कुर्मी समाज और साहू समाज की सीधी लड़ाई कहा जा सकता है। साहू समाज के राजेंद्र साहू कांग्रेस ने जिस तरह से विश्वास व्यक्त किया है, वो देखना है कि ताम्रध्वज साहू जिनको वहां से हटा के महासमुंद भेजा गया था और भूपेश बघेल के पारिवारिक चाचा कहे जा सकते हैं विजय बघेल, वहां पे वो चुनाव लड़ रहे हैं।
जी।
तो कहना चाहिए कि यहाँ पे आप जिस तरह से बताया कि आधा दर्जन मंत्री होते हुए भी नौ विधानसभा सीट यहाँ पे आते हैं।
जी।
रायपुर और दुर्ग ऐसी सीट है जहाँ पे नौ नौ विधानसभा सीट आती है और यहाँ मात्र दो, एक देवेंद्र यादव और भूपेश बघेल, दो ही जीत पाए हैं।
जी।
बाकी ताम्रध्वज साहू, रविंद्र चौबे, तमाम दिग्गज मंत्री, आधा दर्जन मंत्री थे भूपेश सरकार के, वो सब यहाँ पे धराशायी हो गए कहा जा सकता है।
ठीक। जी।
तो कहने का तात्पर्य है कि पूरे इस क्षेत्र में जातिगत गणित महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल।
क्या साहू एकजुट है या कुर्मी समाज की जो एकजुटता है, ओबीसी वर्ग का ये सीट है।
जी जी।
इस सीट पर जो है विकास तो तमाम प्रकार की बातें हैं कि भूपेश बघेल के रहते हुए यहाँ कितना विकास हुआ है, ताम्रध्वज, तमाम दिग्गज नेता यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे बीरनपुर साजा की छाया भी आपको कितनी दिखाई देती है, यह भी देखना होगा।
ठीक। जी जी जी।
जी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो देखा जाएगा चार तारीख को कौन सा गाना यहां चलता है, क्यों भाई चाचा हाँ भतीजे, या फिर रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं। ये डायलॉग दिया गया था, ये मेरा अपना नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का ये एक्सप्लेनेशन के लिए, और दर्शकों का भी बहुत धन्यवाद। चार तारीख को सब बातें याद रखिएगा। धन्यवाद।